एक important information है और ये important information उन लोगों के लिए है जो international border पर जाते हैं सुचेदगड के पार और जहां पर retreat ceremony होती है और हर weekend वो Saturday और Sunday होती है लेकिन ये important information उन लोगों के लिए इसलिए है कि अगर कोई वहाँ पर जाना चाता है तो वो इस life को एक बार जरूर देख ले क्योंकि COVID के cases के बीच में एक surge देखने के बाद ये decision लिया गया है कि आज से वहाँ पर beating retreat ceremony जो है वो नहीं होगी क्योंकि number of cases जो है वो बढ़ रहे हैं और आज से ही जो retreat ceremony है जहां पर border security force के जाबाद आते हैं और अलग-अलग वहाँ पर वो stunts भी करते हैं परेड भी करते हैं और वहाँ पर कहीं सारे लोग attract होकर भी जाते हैं और एक किसी की किरोश्टी जो है वो रहती है कि वह वहाँ पर जाए और border security force के जवानों का जस्बा भी देखे लेकिन COVID को देखते हुए जो एक surge आया है कल भी COVID के बीच में जो cases थे उसके बीच में कुछ हाल आया है उसी को information जो है उसको सुन ले ध्यान से ताकि इतनी दूर अगर कोई जाएगा तो ऐसे ही कहीं उसके लिए कोई futile exercise ना हो जम्मू परिवर्तन ये live आपको बता रहा है और ये जो आरेस पुरा के पास सुचेदगड़ है और वहाँ पर जो ऑप्ट्राई पोस्ट है ठीक वो BOP जो है वहाँ पर ये जो रिट्रिट सहरामनी है वहाँ पर होती है लेकिन आज से वो रिट्रिट सहरामनी नहीं होगी क्योंकि एक search देखने को मिला है कोवड के cases के बीच में वहीं अगर कोवड की बात करें तो दिल्ली के बीच में जिस तरह हमने सुबह भी live किया था और आपक खास तोर पर जो administrative council है जिसमें chief secretary है उनका भी टार्गेट है कि जादा से जादा जो testing है वो करवाई जाए डिविजनल कमिश्टर जमूद्वारा भी जो restrictions है वो implement करवाई जा रही है और उसके साथ-साथ night curfew के लिए भी जो आदेश थे वो दिये गे थे और इसी बीच ये जो खबर है हम आपको बता रहें कि सुचेदगड के लाके से जहां पर retreat ceremony होती है वो अब आज से जो है उसको फिलहाल बन कर दिया गया है आज से वो नहीं होगी क्योंकि COVID उसकी वज़ा है कैमला मैं अभिशेक के साथ मैं सुमिला ब्रोल जमू परिवर्दन के लिए